नहाय खाए के साथ छठ महापर्व की आज से शुरुआत हो चुकी है। Vasant Kunj के निगम पार्षद मनोज महलावत अपने वार्ड में बने सभी छठ घाटों का निरीक्षण कर रहे हैं और जहां जहां पर जो जो काम चल रहा है वहां पर दिशा निर्देश भी दे रहे हैं, क्योंकि आज से नहाय खा है और उसके बाद खरना और उसके बाद आपको बता दें ढलते सूरज को अर्घ देने के बाद उगते सूरज को अर्घ दिया जाएगा। इस छठ महापर्व को पूरी ही धूमधाम से दिल्ली के अलग अलग हिस्सों में और दिल्ली में मनाया जाता है। वहीं Vasant Kunj के निगम पार्षद मनोज महलावत ने बताया कि हमारा फर्ज है कि जो भी छठ व्रती लोग पहुंचे उनको किसी भी तरीके की असुविधा ना हो और इसी वजह से वो अपने वार्ड में हर छठ घाट पर पहुंच रहे हैं जहां जहां पर काम चल रहा है।
अपने वार्ड में छठ घाटों को लेकर कर रहे हैं।
देखिए, आप देख ही रहे हैं कि जितने भी हमारे वार्ड में छठ घाट हैं, हम सभी की एक बार मरम्मत जो भी रिपेयर कार्य है वो कर रहे हैं अपने विभाग के साथ मिलकर, और सफाई अभियान हमने यहाँ छठ घाटों पे जोर शोर से चलाया हुआ है। और छठ घाट से संबंधित कि जितने भी हमारे पूर्वांचली श्रद्धालु भाई हैं और वो छठी मैया को बहुत एक बड़ा पर्व हमारे छठी मैया का होता है, उसको मना रहे हैं। तो हम तन मन धन से अपने सभी पूर्वांचली भाइयों के साथ इस मिलकर और सौभाग्य के साथ अपना हमारा भी सौभाग्य है कि हम इतने बड़ी छठी मैया जो हमें इतना कुछ देती है जीवन में, तो हम उसके छठ घाट की मरम्मत करा पा रहे हैं, उसको सुंदर बना पा रहे हैं। तो हम उस निरंतर उस अपने सेवा भाव से उस काम में लगे हुए हैं।
पिछली बार कोरोना की वजह से जो है छठ महापर्व पे रोक लगी थी, इस बार क्या मैसेज देंगे जो लोग घाट पर पहुंचे, किस तरीके से मैसेज देंगे कोरोना को लेकर आप?
देखिए, बिल्कुल कोरोना महामारी बहुत बड़ी महामारी थी, तो पिछली बार कहीं ना कहीं हमारे सभी श्रद्धालु इस छठ पर सभी ने अपने घर पे मनाया था। तो इस बारी ऐसा नहीं है, हमें प्रशासन से परमिशन मिली है कि छठ घाट पे हम जा सकते हैं, छठ मना सकते हैं। तो एक हर्षों का एक माहौल दिख रहा है क्षेत्र में कि हम छठी मैया को जैसे हम हर वर्ष बड़े ही धूमधाम से मनाते थे, इस बार भी मना रहे हैं। तो अच्छा लगता है कि महामारी समाप्त हुई और फिर से हम अपने त्योहारों को मिलजुल कर खुशी खुशी मनाने लगे। तो एक आज इस शुभ दिन पे एक ही मैसेज देना चाहूँगा अपने तमाम पूर्वांचली भाई बहनों को कि सभी को छठी मैया के पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई। छठी मैया आप सबकी, हम सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करें और इस महामारी को देश से समाप्त करें।